नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। हम बात करने वाले हैं post office की काफ़ी बेहतरीन इन्वेस्टमेंट स्कीम्स के बारे में और इन स्कीम्स की जो डिटेल में जानकारी वो इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। इससे पहले आपसे निवेदन है कि इससे और भी वीडियोस आप देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही बेल वाला आइकन को दबा करके ऑल वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर ले ताकि आपको हमारे द्वारा बनाए गए जो वीडियोज़ है उनकी जानकारी सबसे पहले मिले। तो सुरक्षित व अच्छे रिटर्न के लिए post office यानी डाकघर की बचत योजनाओं को बेहतर माना जाता है। इसकी वजह यह है कि post office schemes में निवेश किए गए पूरे पैसे के हंड्रेड फीसदी सेफ रहने की गारंटी होती है। Post office नो बचत योजनाओं की पेशकश करता है जिन पर मौजूदा ब्याज दर सात पॉइंट छः फीसदी सालाना तक है। Post office में savings account, time deposit account से लेकर S C double S, P P F, K V P, N S C और सुकन्या समृद्धि अकाउंट तक खुलवाए जा सकते हैं। आइए जानते हैं post office की इन बचत योजनाओं की डिटेल। तो सबसे पहली बात करते हैं सेविंग अकाउंट के बारे में। तो post office में पाँच सौ रुपये में सेविंग अकाउंट खुल जाता है। एक post office में एक ही बचत खाता खुलवा सकते हैं। इस वक्त post office सेविंग अकाउंट पर सालाना ब्याज दर चार फीसदी है। इसे सिंगल या जॉइंट में दस साल से अधिक उम्र के नाबालिग बच्चे के नाम पर दिमागी रूप से कमजोर व्यक्ति के लिए खुलवा सकते हैं। बैंकों की तरह post office savings अकाउंट में भी मिनिमम मंथली बैलेंस मेंटेन करना होता है। अकाउंट के लिए मिनिमम बैलेंस पाँच सौ रुपये रखना तय है। मिनिमम बैलेंस बरकरार न रखने पर हर वित्त वर्ष के आखिरी दिन अकाउंट से सौ रुपये की मेंटेनेंस फीस काट ली जाएगी। फीस काटने के बाद अगर खाते में बैलेंस नील हो गया तो यह अपने आप बंद हो जाएगा। Post office savings अकाउंट पर चेक, एटीएम सुविधा, नॉमिनेशन सुविधा, अकाउंट एक post office से दूसरे में ट्रांसफर कराने की सुविधा, intra operable net banking, mobile banking की सुविधा, post office सेविंग्स अकाउंट्स के बीच ऑनलाइन फंड ट्रांसफर की सुविधा उपलब्ध है। अकाउंट को एक्टिव रखने के लिए तीन वित्त वर्षों के अंदर कम से कम एक बार डिपॉजिट या विड्रॉल करना जरूरी है। पाँच साल वाला रिकरिंग डिपॉजिट post office में मिनिमम सौ रुपये प्रति माह के इंस्टॉलमेंट पर रिकरिंग डिपॉजिट खुल जाता है। इसका मैच्योरिटी पीरियड पाँच साल है। Post office रिकरिंग डिपॉजिट पर मौजूदा ब्याज दर पाँच पॉइंट आठ फीसदी सालाना है। अकाउंट सिंगल या ज्वाइंट में दस साल से अधिक उम्र के नाबालिग और दिमागी रूप से कमजोर व्यक्ति के नाम खुलवा सकते हैं। अगर इसे माह की पंद्रह तारीख से पहले खुलवाया है तो हर महीने की पंद्रह तारीख से पहले आपका मंथली इंस्टॉलमेंट इसमें डिपॉजिट हो जाना चाहिए। भाई अगर पंद्रह तारीख के बाद खुलवाया है तो महीने की आखिरी तारीख तक इसका डिपॉजिट होना जरूरी है। तय तारीख तक मंथली डिपॉजिट जमा न होने पर post office आपसे हर डिफ़ॉल्ट पर प्रति सौ रुपये पर एक रुपये की डिफ़ॉल्ट फीस लेता है। लगातार चार डिफ़ॉल्ट्स के बाद रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट डिसकंटिन्यू कर दिया जाता है। हालांकि इसे दो महीने के अंदर रिवाइव कराया जा सकता है, लेकिन अगर इस अवधि में रिवाइव नहीं कराया गया तो आगे इसमें कोई भी डिपॉजिट नहीं होगा। मंथली डिपॉजिट करने से चूकने के बाद आपको पहले पिछला बकाया डिपॉजिट और फीस भरनी होगी, तब आपका मौजूदा मंथली डिपॉजिट मंजूर किया जाएगा। Post office आरडी को तीन साल बाद प्रीमेच्योरली क्लोज करा सकते हैं। Post office आरडी पर नॉमिनेशन अकाउंट एक पोस्ट से दूसरे में ट्रांसफर कराने की सुविधा, एक post office में कई आरडी खुलवाने की सुविधा, Intra operable net banking, mobile banking से ऑनलाइन डिपॉजिट की सुविधा, India post payments bank saving account से ऑनलाइन डिपॉजिट की सुविधा, अकाउंट को मैच्योरिटी पीरियड खत्म होने के बाद पाँच साल के लिए एक्सटेंड कराने की सुविधा उपलब्ध है। Post office आरडी पर लोन भी लिया जा सकता है। अकाउंट खुलवाने के एक साल बाद मौजूदा बैलेंस के पचास फीसदी तक का लोन ले सकते हैं। Post office time deposit post office में एक साल से पाँच साल तक की टीडी खुलवा सकते हैं। अकाउंट को मिनिमम एक हज़ार रुपये में खुलवाया जा सकता है, मैक्सिमम लिमिट नहीं है। Post office टीडी पर मौजूदा ब्याज दर पाँच पॉइंट पाँच फीसदी से छः पॉइंट सात फीसदी सालाना तक है। टीडी सिंगल या जॉइंट में दस साल से अधिक उम्र के नाबालिग या दिमागी रूप से कमजोर व्यक्ति के नाम पर कराई जा सकते हैं। Post office टीडी कराने के बाद छः माह पूरे होने के पहले प्रीमेच्योर इनकैशमेंट नहीं हो सकता है। छः माह बाद से लेकर अकाउंट के बारह माह पूरे होने तक अगर टीडी को बंद कराया जाता है तो post office सेविंग अकाउंट की ब्याज दर लागू होगी। की टीडी की पाँच साल की post office टीडी में निवेश को आयकर कानून के सेक्शन 80 के तहत टैक्स से छूट प्राप्त है। Post office टीडी पर नॉमिनेशन सुविधा, अकाउंट एक पोस्ट से दूसरे में ट्रांसफर कराने की सुविधा, एक ही post office में कई टीडी खुलवाने की सुविधा, सिंगल अकाउंट को जॉइंट में या जॉइंट अकाउंट को सिंगल में कन्वर्ट कराने की सुविधा, अकाउंट एक्सटेंड कराने की सुविधा, intra operable net banking, mobile banking के जरिए ऑनलाइन अमाउंट ओपनिंग सुविधा उपलब्ध है। Post office PPF account को मिनिमम पाँच सौ रुपये से शुरू किया जा सकता है। अकाउंट पर मौजूदा सालाना ब्याज दर सात पॉइंट एक फीसदी। अकाउंट में एक वित्तीय वर्ष में मिनिमम पाँच सौ रुपये और मैक्सिमम डेढ़ लाख रुपये जमा कराना जरूरी है। अगर अकाउंट में मिनिमम सालाना अमाउंट डिपॉजिट न किया गया तो अकाउंट इनएक्टिव हो जाता है और फिर पिछला बकाया पचास रुपये का चार्ज और एक इंस्टॉलमेंट भरने के बाद ही फिर से एक्टिव होता है। साथ ही अगर आप महीने के पूरे इंटरेस्ट का फायदा लेना चाहते हैं तो हर माह की पाँच तारीख तक Ppf में डिपॉजिट कर दे। Post office PPF पर नॉमिनेशन सुविधा, माइनर के नाम पर दूसरा ppf account खुलवाने की सुविधा उपलब्ध है। Post office PPF का मैच्योरिटी पीरियड पंद्रह साल है और इससे पहले क्लोजर नहीं किया जा सकता। हालांकि चुनिंदा मामलों में पाँच साल की अवधि पूरा होने के बाद जरूरत पड़ने पर इसे क्लोज कराया जा सकता है। ये मामले इस तरह: एक, खाताधारक उसके जीवन साथी या निर्भर बच्चों को जानलेवा बीमारी होने पर, ppf खाताधारक या निर्भर बच्चों की उच्च शिक्षा के लिए, खाताधारक के विदेश में बसने पर। Post office PPF में निवेश, इस पर आने वाले ब्याज और मैच्योरिटी पर मिलने वाले अमाउंट तीनों को आयकर कानून के तहत टैक्स से छूट प्राप्त है। मैच्योरिटी पीरियड पूरा होने के बाद post office PPF account को पाँच साल के लिए ब्लॉक में बढ़ाया जा सकता है। इसके लिए मैच्योरिटी डेट से एक साल के अंदर एप्लीकेशन देनी होगी। अकाउंट एक्सटेंड कराने पर इसे आगे नए डिपॉजिट के साथ या बिना नए डिपॉजिट किए जारी रखा जा सकता है। मौजूदा बैलेंस पर ब्याज हासिल होता रहेगा। Post office PPF account के एक साल पूरा होने के बाद और पाँच साल पूरे होने से पहले इस पर लोन लिया जा सकता है। इसके अलावा अकाउंट के पाँच साल पूरे होने के बाद इससे विड्रॉल भी किया जा सकता है। Post office PPF पर intra operable net banking, mobile banking के जरिए ऑनलाइन डिपॉजिट सुविधा, India post payment bank saving account से ऑनलाइन डिपॉजिट की सुविधा उपलब्ध है। Post office monthly income scheme account MIS का मैच्योरिटी पीरियड पाँच साल है। इस पर मौजूदा ब्याज दर छः पॉइंट छः फीसदी सालाना है, जो कि हर माह भुगतान किया जा सकता है। Post office M I S में मिनिमम एक हज़ार रुपये से अकाउंट खोला जा सकता है। Maximum investment single maximum investment limit single account के लिए साढ़े चार लाख और ज्वाइंट अकाउंट के लिए नौ लाख रुपए। अकाउंट को दस साल से अधिक उम्र के नाबालिग और दिमागी रूप से कमजोर व्यक्ति के नाम पर भी खुलवा सकते हैं। अगर post office एम I S को प्री मेच्योरली क्लोज करना चाहते हैं तो ऐसा एक साल पूरा होने के बाद ही हो पाएगा। अकाउंट के तीन साल पूरा होने से पहले प्रीमेच्योर इनकैशमेंट पर post office डिपॉजिट में दो फीसदी काट लेगा। वहीं तीन साल पूरा होने के बाद प्रीमेच्योर इनकैशमेंट पर डिपॉजिट का एक फीसदी काटा जाता है। Post office एमआईएस पर नॉमिनेशन सुविधा, अकाउंट को एक post office से दूसरे में ट्रांसफर कराने की सुविधा, एक ही post office में कई अकाउंट खुलवाने की सुविधा, सिंगल अकाउंट को ज्वाइंट और ज्वाइंट अकाउंट को सिंगल में कन्वर्ट कराने की सुविधा उपलब्ध है। कन्या समृद्धि स्कीम, इस स्कीम के तहत अपनी बच्ची के फ्यूचर को सिक्योर कराने के लिए अकाउंट खुलवा सकते हैं। एस एस वाई में माता पिता दस वर्ष की आयु की बच्ची के नाम पर खाता खोल सकते हैं। एक बच्ची के नाम पर एक ही खाता खुलेगा। एस एस वाई अकाउंट को मिनिमम ढाई सौ रुपये से शुरू कर सकते हैं। इसमें एक वित्तीय वर्ष में न्यूनतम जमा ढाई सौ रुपये और अधिकतम डेढ़ लाख रुपये तय की गई है। ब्याज दर की बात करें तो इस वक्त post office में Sukanya samriddhi Yojana अकाउंट पर सालाना सात पॉइंट छः फीसदी का ब्याज मिल रहा है। सुकन्या समृद्धि स्कीम में अधिकतम पंद्रह साल तक निवेश किया जा सकता है। सुकन्या समृद्धि अकाउंट को लड़की के इक्कीस साल का होने के बाद ही बंद किया जा सकता है। हालांकि बच्ची के अठारह साल की होने पर उसकी शादी पर नॉर्मल प्रीमेच्योर क्लोजर की अनुमति है। अठारह साल की उम्र के बाद बच्ची एस एस वाई अकाउंट से आंशिक तौर पर कैश निकासी कर सकती है। निकासी की सीमा पिछला वित्त वर्ष खत्म होने पर अकाउंट में मौजूद बैलेंस का पचास फीसदी तक है। S S Y S S Y में जमा की जाने वाली रकम पर सेक्शन एटी सी के तहत डेढ़ लाख रुपए तक का टैक्स डिडक्शन क्लेम किया जा सकता है। इसके अलावा जमा रकम पर आने वाला ब्याज और मैच्योरिटी पीरियड पर पूरा होने पर पैसा भी टैक्स फ्री है। इस तरह S S Y triple E category की टैक्स saving scheme है। अब आती है senior citizen saving scheme S C double S. इस स्कीम का मैच्योरिटी पीरियड पाँच साल है। एस सी डबल एस पर मौजूदा ब्याज दर सात पॉइंट चार फीसदी सालाना है। इस अकाउंट में केवल एक ही बार निवेश किया जा सकता है, जो मिनिमम हज़ार रुपये से लेकर मैक्सिमम पंद्रह लाख रुपए तक है। एस सी डबल एस के तहत साठ साल या उससे ज़्यादा की उम्र का व्यक्ति अकाउंट खुलवा सकता है। अगर कोई पचपन साल या उससे ज़्यादा का है लेकिन साठ साल से कम का है और वी आर एस ले चुका है तो वह भी एस सी डबल एस में अकाउंट खोल सकता है। लेकिन लेकिन शर्त यह है कि उसे रिटायरमेंट बेनिफिट्स मिलने के एक माह के अंदर यह अकाउंट खुलवाना होगा और इसमें डिपॉजिट किया जाने वाला अमाउंट रिटायरमेंट बेनिफिट्स के अमाउंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। एस सी डबल एस के तहत डिपॉजिटर इंडिविजुअली या अपनी पति पत्नी के साथ जॉइंट में एक से ज़्यादा अकाउंट भी रख सकता है, लेकिन सभी को मिलाकर मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट लिमिट पंद्रह लाख से ज़्यादा नहीं हो सकती। सीनियर सिटीजन सेविंग अकाउंट पर प्रीमेच्योर क्लोजर की अनुमति है, लेकिन post office अकाउंट को एक साल पूरा होने से पहले बंद कराने पर कोई ब्याज नहीं देगा। वहीं अकाउंट ओपनिंग के एक साल बाद अकाउंट क्लोज करने पर डिपॉजिट का डेढ़ फीसदी काटेगा। दो साल बाद बंद करने पर डिपॉजिट का एक फीसदी काटा जाएगा। मैच्योरिटी पीरियड पूरा होने के बाद अकाउंट को और तीन साल के लिए बढ़ाया जा सकता है। इसके लिए मैच्योरिटी वाली तारीख के एक साल के अंदर एप्लीकेशन देनी होगी।
टैक्स की बात करें तो अगर एस सी डबल एस के तहत आपकी ब्याज राशि पचास हज़ार रुपये सालाना हो जाती है तो टी डी एस कटने लगता है। हालांकि हालांकि इस स्कीम में इन्वेस्टमेंट पर इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन एटी सी के तहत छूट है। एस सी डबल एस पर नॉमिनेशन सुविधा, अकाउंट को एक post office से दूसरे में ट्रांसफर कराने की सुविधा, एक ही ऑफिस में कई S C double S account खुलवाने की सुविधा है। किसान विकास पत्र के वी पी पर मौजूदा ब्याज दर छः पॉइंट नौ फीसदी सालाना है। इसे मिनिमम हज़ार रुपये में लिया जा सकता है। मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट लिमिट नहीं है। के वी पी को सिंगल या जॉइंट में दस साल से अधिक उम्र के नाबालिग और दिमागी रूप से कमजोर व्यक्ति के नाम पर लिया जा सकता है। के वी पी को किसी भी डिपार्टमेंटल post office से खरीद सकते हैं। इस पर नॉमिनेशन सुविधा उपलब्ध है। सर्टिफिकेट को एक व्यक्ति के नाम से दूसरे व्यक्ति के नाम पर और एक post office से दूसरे में ट्रांसफर किया जा सकता है। किसान विकास पत्र को जारी होने के ढाई साल बाद भुनाया जा सकता है। National saving certificate scheme NSC का मैच्योरिटी पीरियड पाँच साल है। इस पर मौजूदा सालाना ब्याज दर छः पॉइंट आठ फीसदी। एन एस सी में मिनिमम हज़ार रुपये से निवेश शुरू किया जा सकता है। निवेश की कोई अधिकतम सीमा नहीं है। एन एस सी में सिंगल या जॉइंट में दस साल से अधिक उम्र के नाबालिग और दिमागी रूप से कमजोर व्यक्ति के नाम पर निवेश किया जा सकता है। इसमें निवेश को आयकर कानून के सेक्शन एटी सी के तहत टैक्स रिबेट प्राप्त है। एनएससी को जारी होने से मैच्योरिटी डेट के बीच एक बार एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के नाम पर ट्रांसफर किया जा सकता है। डाकघर में पैसा आपका सौ फीसदी सेफ है। छोटी बचत के निवेशकों के लिए डाकघर की बचत योजना ज़्यादा सेफ है, इसलिए ऐसा क्योंकि अगर post office डिपार्टमेंट रकम लौटाने में विफल हो तो post office के जमा पैसों पर सॉवरेन गारंटी होती है। यानी किसी परिस्थिति में अगर पोस्टल डिपार्टमेंट निवेशकों का रकम लौटाने में फेल हो जाए तो यहाँ सरकार आगे बढ़कर निवेशकों के पैसों की गारंटी लेती है। किसी स्थिति में आपका पैसा फंसने नहीं पाता। Post office scheme में जमा पैसों का इस्तेमाल सरकार अपने कामों के लिए करती है, इसी वजह से इन पैसों पर सरकार गारंटी भी देती है। दूसरी ओर बैंक में रखे आपकी पूरी जमा पूंजी सौ फीसदी सेफ नहीं होती। अगर कोई बैंक डिफ़ॉल्ट कर जाता है तो उस स्थिति में डी आई सी जी सी यानी deposit insurance and credit guarantee corporation bank में कस्टमर्स के लिए सिर्फ पाँच लाख रुपए की सुरक्षा की गारंटी देता है। यह नियम बैंक के सभी ब्रांच पर लागू होता है। इसमें मूलधन और ब्याज दोनों को शामिल किया जाता है, यानी अगर दोनों जोड़कर पाँच लाख से ज़्यादा है तो सिर्फ पाँच लाख ही सुरक्षित माना जाता है। इस तरीके से हमने आपको इस वीडियो में post office की कई सारी बेहतरीन स्कीमों की सारी जानकारी देने की कोशिश की है। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। ऐसे और भी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल Gds खबर को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे आपसे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए।